Hello friends, welcome to YT study. So आज की ये वीडियो आपके आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करेंगे Summits and Conferences 2023, यानी कि साल 2023 के अंदर जो भी महत्वपूर्ण शिखर सम्मेलन हुए हैं उन सभी के बारे में इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करेंगे। यहाँ पर मैं आपको जनवरी से लेकर के जुलाई के बीच में जो भी इंपॉर्टेंट Summits हुए हैं उनके बारे में तो मैं आपको बताऊंगा ही, इसके अलावा इस साल और जो अन्य सम्मेलन आने वाले समय में होने वाले हैं उनके बारे में भी बताऊंगा। ये वीडियो हर एक एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि शिखर सम्मेलनों के बारे में हर एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कि G7, G20, SCO, ASEAN, इस तरीके से जो इंपॉर्टेंट सम्मेलन होते हैं इनके बारे में भी हम लोग कवर करेंगे। और भारत में राष्ट्रीय स्तर के भी कुछ महत्वपूर्ण सम्मेलन हुए हैं जिनके बारे में हम लोग देखेंगे। तो वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, आपको इस वीडियो को पूरा ध्यान से अंत तक देखना है। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है, यहाँ पे आपको बताना है 2023 के अंदर 15वें BRICS शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश करेगा। तो BRICS शिखर सम्मेलन क्या होता है, इसमें 5 देश शामिल होते हैं, ब्राजील, रूस, इंडिया, चीन और साउथ अफ्रीका। तो इस बार इसकी जो मेजबानी है वो दक्षिण अफ्रीका को दी गई है। यहाँ पर जो सबसे आखिरी देश है यानी कि एस फॉर साउथ अफ्रीका, वो इस बार इसकी मेजबानी कर रहा है। तो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो दक्षिण अफ्रीका के अंदर 15वां BRICS शिखर सम्मेलन अगस्त महीने में होने वाला है। और अगर आपसे पूछा जाए कि दक्षिण अफ्रीका में कहाँ पर होगा, तो यहाँ का सबसे जो बड़ा शहर है यानी कि जोहान्सबर्ग, जोहान्सबर्ग, वहीं पर यह सम्मेलन होने वाला है। फिर इसके बाद अगला सवाल आपके सामने है, 2023 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का 140वां सत्र कहाँ पर आयोजित किया जाएगा। तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के बारे में आपको पता होगा, ये ओलंपिक गेम्स का आयोजन करती है। तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का जो इस बार 140वां सत्र होने वाला है उसकी मेज़बानी भारत को दी गई है। और यहाँ पर आप ऑप्शंस में देख सकते हैं, भारत का एक ही शहर है और वो है मुंबई। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो मुंबई के अंदर अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का 140वां सत्र आयोजित होने वाला है। 2023 में G20 शिखर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? सो ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। G20 का जो 2023 में मेज़बान है वो अपना भारत देश है और भारत को पहली बार G20 की अध्यक्षता मिली है, तो इस कारण से काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। और भारत की अध्यक्षता में G20 के नेताओं का जो सम्मेलन होने वाला है वो नई दिल्ली के अंदर सितंबर महीने में आयोजित किया जाएगा। तो वही इस क्वेश्चन में पूछा गया है, सो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नई दिल्ली के प्रगति मैदान में इसके लिए एक कन्वेंशन सेंटर भी बनाया गया है जिसका नाम है भारत मंडपम, और इसी कन्वेंशन सेंटर के अंदर ये सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। यहाँ पर आप इसका लोगो भी देख सकते हैं। भारत की अध्यक्षता में जो G20 का लोगो है इसको पीएम मोदी ने लॉन्च किया था। और इसका मोटो क्या है, तो भारत की अध्यक्षता में G20 का मोटो है one earth one family one future, या फिर इसको बोलते हैं वसुधैव कुटुंबकम। तो इतनी बातें आपको याद रखनी है। अब हम आगे देखते हैं।
2023 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन COP28 की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? तो जलवायु परिवर्तन से जुड़े मुद्दों पर चर्चा करने के लिए ये दुनिया का सबसे बड़ा सम्मेलन होता है जो कि यूनाइटेड नेशन के द्वारा आयोजित किया जाता है। तो इस बार COP28 जलवायु सम्मेलन होने वाला है और ये होगा दुबई के अंदर। यूनाइटेड अरब एमिरेट के दुबई शहर के अंदर ये आयोजित होने वाला है। सो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पर आप देख सकते हैं यूनाइटेड नेशन क्लाइमेट चेंज जो COP28 सम्मेलन होने वाला है ये दुबई में आयोजित किया जाएगा और नवंबर महीने के अंदर ये होने वाला है। देन इसके बाद ये क्वेश्चन भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि मई 2023 में उनचासवां G7 शिखर सम्मेलन कौन से देश के अंदर आयोजित किया गया था? तो जिस तरीके से G20 ग्रुप होता है, G20 में आपको याद रखना है 19 अलग अलग कंट्रीज हैं और साथ में यूरोपियन यूनियन है। तो इस तरीके से इन सभी ग्रुप के ग्रुप को G20 बोला जाता है। जबकि G7 में सात इंडिविजुअल कंट्रीज हैं जिनका ये ग्रुप है। इसमें अमेरिका, कनाडा, जापान भी है और यूरोप के चार देश भी हैं। तो उनचासवां G7 शिखर सम्मेलन जो है वो इस बार हुआ है जापान के अंदर। सो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पर आप इसका लोगो देख सकते हैं। G7 शिखर सम्मेलन जो 2023 में हुआ है ये जापान के हिरोशिमा शहर के अंदर आयोजित किया गया था। हिरोशिमा वही शहर है जहां पर साल 1945 के अंदर अमेरिका ने पहली बार परमाणु बम गिराया था। तो हिरोशिमा के अंदर ही जापान ने इस बार का G7 शिखर सम्मेलन आयोजित किया है। जैसा कि आप जानते हैं भारत G7 का मेंबर नहीं है, लेकिन भारत को एक गेस्ट कंट्री के रूप में इनवाइट किया गया था इस सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए। इसी के चलते भारत की तरफ से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस इवेंट के अंदर पार्टिसिपेट किया था। तो ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। मई 2023 में क्वाड शिखर सम्मेलन कौन से शहर के अंदर आयोजित किया गया है? तो क्वाड समिट में टोटल चार देश शामिल होते हैं, क्योंकि क्वाड के अंदर चार कंट्रीज आते हैं। एक तो इसमें अपना भारत है, इसके अलावा है अमेरिका, तीसरा कंट्री है ऑस्ट्रेलिया और चौथा जो कंट्री है वो है जापान। तो इन चार देशों का जो ग्रुप है उसको क्वाड बोला जाता है और इनका हाल ही में जो शिखर सम्मेलन हुआ है वो आयोजित किया गया जापान के हिरोशिमा के अंदर ही। अभी मैंने आपको बताया था कि G7 शिखर सम्मेलन भी जापान के हिरोशिमा के अंदर ही हुआ है। तो वहां पर दुनिया भर के लीडर्स आए हुए थे, तो उसी दौरान क्वाड शिखर सम्मेलन भी हिरोशिमा के अंदर ही आयोजित कर लिया गया। तो इस तरीके से आपको इन्हें दोनों को एक साथ याद रखना है। यहाँ पर आप फोटो में देख सकते हैं चारों कंट्रीज के जो नेता हैं उन्होंने हिस्सा लिया था, यानी कि भारत की तरफ से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा, अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी अल्बनीस। देन इसके बाद अगला सवाल है, पांचवें विश्व कॉफी सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? विश्व कॉफी सम्मेलन इस बार होने वाला है भारत की मेजबानी में। तो भारत में कहाँ पर होगा? यहाँ पर आप ऑप्शंस के अंदर देख सकते हैं। भारत का एक ही शहर है बेंगलोर। तो कर्नाटक की राजधानी बेंगलोर के अंदर ये आयोजित किया जाएगा। इसको आप इजीली याद भी कर सकते हैं क्योंकि भारत में कॉफ़ी का जो सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है वो कर्नाटक ही है।
तो कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु के अंदर ये सम्मेलन होने वाला है। यहाँ पर आप इसकी थीम भी देख सकते हैं। विश्व कॉफी सम्मेलन 2023 की थीम रखी गई है sustainability through circular economy and regenerative agriculture. Then इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, सेमिकॉन इंडिया 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो सेमिकॉन इंडिया क्या है? ये भारत के अंदर सेमीकंडक्टर से बनने वाले उत्पादों के निर्माण को बढ़ावा देने के लिए एक सम्मेलन होता है। तो सेमिकॉन इंडिया 2023 जो है ये इस बार आयोजित किया गया है गुजरात की राजधानी गांधीनगर में। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ये कहाँ पे हुआ था? गुजरात की राजधानी गांधीनगर में जो महात्मा मंदिर कन्वेंशन सेंटर है वहीं पर इसका आयोजन किया गया था और भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस सम्मेलन का उद्घाटन किया था। सेमिकॉन इंडिया 2023। हेली shikhar sammelan 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो हेली shikhar सम्मेलन जो है ये हेलीकॉप्टर और छोटे विमानों के लिए सम्मेलन होता है, इसी कारण से इसको बोलते हैं helicopter and small aircraft summit. तो इस बार इसका पांचवा संस्करण हुआ है जो कि मध्य प्रदेश के खजुराहो में आयोजित किया गया है। ये बिल्कुल लेटेस्ट हुआ है जुलाई के एंड में। सो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो खजुराहो मध्य प्रदेश के अंदर हेली समिट 2023 का आयोजन किया गया है। इसका उद्घाटन किसने किया था? तो भारत के जो नागरिक उड्डयन मंत्री हैं यानी कि ज्योतिरादित्य सिंधिया और मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, दोनों लोगों ने संयुक्त रूप से इसका उद्घाटन किया था। देन इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, साल 2023 में दुनिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय मंदिर सम्मेलन और एक्सपो कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा इंटरनेशनल टेम्पल्स कन्वेंशन और एक्सपो का आयोजन किया गया था और ये उत्तर प्रदेश के वाराणसी में आयोजित किया गया। सो यहाँ पर हमारा आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उत्तर प्रदेश के वाराणसी में ही काशी विश्वनाथ टेम्पल है, तो वहीं पर इस बार का अंतर्राष्ट्रीय मंदिर सम्मेलन और एक्सपो आयोजित किया गया है। इस सम्मेलन में 25 कंट्रीज के 450 से भी ज़्यादा मंदिरों के जो प्रतिनिधि हैं वो आए हुए थे। तो आपको ध्यान रखना है ये कहाँ पर हुआ है, उत्तर प्रदेश के वाराणसी में। फिर इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि 20 जुलाई को किस कंट्री ने पारंपरिक दवाओं पर ASEAN देशों के सम्मेलन की मेजबानी की है। तो पारंपरिक दवाओं पर यानी कि ट्रेडिशनल मेडिसिन पर चर्चा करने के लिए हाल ही में भारत ने ASEAN देशों के सम्मेलन की मेजबानी की है। तो क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि भारत ने इसकी मेजबानी की है। सो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आप यहाँ पर देख सकते हैं भारत की राजधानी नई दिल्ली में जो विज्ञान भवन है वहीं पर इसका आयोजन किया गया था, भारत और ASEAN कंट्रीज का ट्रेडिशनल मेडिसिन पर सम्मेलन। यहाँ पर अगर हम ASEAN की बात करें तो ASEAN का मतलब होता है association of South East Asian nation, यानी कि दक्षिण पूर्व एशिया के कंट्रीज का ये एक संगठन है। इसमें साउथ ईस्ट एशिया के टोटल 10 देश इसके मेंबर कंट्रीज हैं और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में।
जकार्ता के अंदर इसका मुख्यालय है। वैसे आपको बता दूं कि 2023 में जो ASEAN शिखर सम्मेलन है वो इंडोनेशिया के अंदर ही हुआ है। यह भी आपको ध्यान रखना है, आगे इसका क्वेश्चन आएगा तो मैं आपको कराऊंगा। फिर इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि नवंबर 2023 में तीसरा विश्व हिंदू सम्मेलन कहाँ पर होगा? तो विश्व हिंदू सम्मेलन का तीसरा संस्करण इस बार नवंबर महीने के अंदर होने वाला है और ये थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक के अंदर आयोजित किया जाएगा। तो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। विश्व हिंदू सम्मेलन जो है यहाँ पे दुनिया भर की हिंदू कम्युनिटी के जो लोग हैं वो हिस्सा लेंगे। तो थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में ये होगा, ये आपको ध्यान रखना है। क्योंकि एग्जाम में जब Summits का क्वेश्चन आता है तो आपसे सिर्फ इतना ही पूछा जाता है कि कौन सा सम्मेलन कहाँ पर हुआ है, तो जगह का नाम आपको जरूर याद रखना है। छठा हिंद महासागर सम्मेलन 2023 कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो हिंद महासागर सम्मेलन जो होता है इसके आप नाम से ही समझ सकते हैं कि इंडियन ओशन रीजन में क्षेत्रीय सहयोग को बढ़ावा देने के लिए ये सम्मेलन आयोजित किया जाता है। तो इस बार इसका छठा संस्करण हुआ है और ये कहाँ पे हुआ? ये बांग्लादेश की राजधानी ढाका में आयोजित किया गया है। सो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो बांग्लादेश ने इस बार इसकी मेजबानी की है और बांग्लादेश की जो प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना, उन्होंने ही इस इवेंट का उद्घाटन किया था। दक्षिण पूर्व एशियाई देशों के संगठन यानी कि ASEAN का बयालीसवां शिखर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो अभी मैंने आपको बताया था कि 2023 में ASEAN की जो अध्यक्षता है वो इंडोनेशिया को दी गई है। तो इंडोनेशिया के अंदर ही इसका आयोजन किया गया है। सो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पर आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ बता दूं कि ये जो ASEAN शिखर सम्मेलन होता है ये एक साल में दो बार होता है, एक साल में दो बार। तो इसका जो अभी बयालीसवां संस्करण हुआ है ये मई महीने के अंदर आयोजित किया गया था, जबकि इसका जो तिरालीसवां संस्करण है ये भी इसी साल होगा सितंबर महीने के अंदर। तो मेज़बान तो दोनों में ही इंडोनेशिया है, लेकिन इंडोनेशिया के कौन से शहर में हुआ है अगर आपसे ये पूछा जाए तो वो भी आप याद रखिए। मई महीने में इसका जो बयालीसवां शिखर सम्मेलन हुआ है वो आयोजित किया गया था इंडोनेशिया के लाबुआन बाजो शहर के अंदर। लाबुआन बाजो ये इंडोनेशिया का एक शहर है जहाँ पर बयालीसवां ASEAN शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ है और जो तिरालीसवां है वो तो जकार्ता में होगा यानी कि इंडोनेशिया की राजधानी में। तो इसको याद रखना आसान है। यहाँ पर आप ASEAN समिट 2023 की थीम भी देख सकते हैं, ASEAN affairs epicentre of growth. तो ये सभी आपको याद रखना है ASEAN समिट के बारे में। 4 जुलाई 2023 को तेईसवां SCO शिखर सम्मेलन कौन से देश की अध्यक्षता में आयोजित किया गया? सो ये क्वेश्चन भी बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि जिस तरीके से G20 ग्रुप की अध्यक्षता 2023 में भारत ने की है, इसी तरीके से भारत ने SCO की अध्यक्षता भी इस साल की है। तो भारत को इस साल शंघाई सहयोग संगठन यानी कि SCO और G20 दोनों की अध्यक्षता मिली है। तो तेईसवां SCO शिखर सम्मेलन जो है वो भारत की अध्यक्षता में हुआ है। सो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये सम्मेलन वैसे वर्चुअली हुआ था, तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस बैठक को संबोधित किया। इसमें सभी जो SCO के मेंबर हैं उन्होंने वर्चुअल माध्यम में हिस्सा लिया था। यहाँ पर आप इसकी थीम भी देख सकते हैं। भारत की अध्यक्षता में जो तेईसवां SCO शिखर सम्मेलन हुआ है उसकी थीम रखी गई है टूवर्ड्स ए सिक्योर SCO। यहाँ पर इस सम्मेलन के दौरान एक और महत्वपूर्ण चीज़ हुई है, वो ये है कि SCO का नौवां मेंबर कंट्री बन गया है। SCO में इससे पहले तक आठ ही मेंबर कंट्रीज थे, जो नौवां मेंबर कंट्री ऐड हुआ है वो कंट्री है ईरान। तो आपको ध्यान रखना है कि शंघाई सहयोग संगठन का नौवां और सबसे लेटेस्ट जो मेंबर है वो है ईरान देश। फिर शंघाई सहयोग संगठन के बारे में ही ये क्वेश्चन भी है। आपसे पूछा गया है कि साल 2023 में SCO के सदस्य देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक कहाँ पर हुई है। जो पिछले क्वेश्चन में मैंने आपको बताया था वो तो SCO के लीडर्स का सम्मेलन है जो कि वर्चुअल आयोजित किया गया था, लेकिन शंघाई सहयोग संगठन के विदेश मंत्रियों की जो बैठक है वो आयोजित की गई थी गोवा राज्य के अंदर। तो यहाँ पर सभी SCO के जो मेंबर कंट्रीज हैं उनके विदेश मंत्री आए हुए थे और भारत के विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने इस मीटिंग की अध्यक्षता की। हाल ही में पहली बार वैश्विक बौद्ध सम्मेलन 2023 का आयोजन किया गया है। आपको बताना है कि कौन से देश ने इसकी मेजबानी की है। तो ग्लोबल बुद्धिस्ट समिट का हाल ही में आयोजन किया गया था और जैसा कि यहाँ पर आप फोटो में देख सकते हैं भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका उद्घाटन किया था। तो भारत ने इसकी मेजबानी की है। सो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। यहीं पर अगर आपसे ये पूछा जाए कि भारत के कौन से शहर में इसका आयोजन किया गया था तो वो है भारत की राजधानी नई दिल्ली। तो नई दिल्ली के अंदर ग्लोबल बुद्धिस्ट समिट का हाल ही में आयोजन किया गया था। 24 मार्च 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कौन से स्थान पर वन वर्ल्ड टीबी समिट को संबोधित किया? तो वन वर्ल्ड टीबी समिट जो है ये आयोजित किया गया था वाराणसी में। उत्तर प्रदेश के वाराणसी शहर के अंदर वन वर्ल्ड टीबी समिट का आयोजन किया गया था, यानी कि ट्यूबरकुलोसिस जिसको हिंदी में क्षय रोग बोला जाता है उस पर चर्चा करने के लिए ये सम्मेलन हुआ है। तो पीएम मोदी ने इसका उद्घाटन किया था और 24 मार्च को यानी कि विश्व टीबी दिवस के अवसर पर इसका आयोजन किया गया था। यहाँ पर आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है कि ट्यूबरकुलोसिस यानी कि टीबी को समाप्त करने का जो भारत का टारगेट है वो किस साल तक के लिए है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। पीएम नरेंद्र मोदी ने किस स्थान पर वैश्विक बाजरा सम्मेलन 2023 का उद्घाटन किया है? तो जैसा कि आप जानते हैं कि 2023 को अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष के रूप में मनाया जा रहा है। तो ऐसे में बाजरा को विश्व स्तर पर बढ़ावा देने के लिए पीएम नरेंद्र मोदी ने हाल ही में एक सम्मेलन का उद्घाटन किया था जिसका नाम था ग्लोबल मिलेट्स कॉन्फ्रेंस यानी कि वैश्विक श्री अन्न सम्मेलन। आपको पता होगा इस बार के बजट के अंदर मिलेट्स यानी कि बाजरे को श्री अन्न बोला गया है। तो ये सम्मेलन कहाँ पर हुआ था? ग्लोबल मिलेट्स कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया था भारत की राजधानी नई दिल्ली में।
देन इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व आर्थिक मंच की तिरपनवीं वार्षिक बैठक कौन से शहर के अंदर आयोजित की गई है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो सालाना बैठक होती है वो एक ही शहर में होती है और वो है स्विट्जरलैंड का दावोस शहर। तो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा option number C, World Economic Forum की तिरपनवीं बैठक दावोस के अंदर आयोजित की गई है। इसकी थीम क्या थी? इसकी थीम काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पर आप देख सकते हैं cooperation in a fragmented world, यानी कि विभाजित विश्व में सहयोग। मार्च 2023 में तेईसवां राष्ट्रमंडल कानून सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो राष्ट्रमंडल यानी कि कॉमनवेल्थ कंट्रीज का जो हाल ही में विधि सम्मेलन हुआ है, कानून सम्मेलन हुआ है, वो आयोजित किया गया गोवा के अंदर। तो भारत ने इसकी मेजबानी की है और गोवा के अंदर इसका आयोजन किया गया है। अठारहवीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस कहाँ पर आयोजित की गई है? तो ये जो सुरक्षा है ये किस चीज़ के बारे में है? ये रेलवे की सुरक्षा के बारे में है। तो विश्व सुरक्षा कांग्रेस जो है ये हाल ही में आयोजित की गई थी भारत के अंदर, राजस्थान के राजधानी जयपुर में इसका आयोजन किया गया था। तो यहाँ पर हमारा आंसर है ऑप्शन नंबर डी। अगर आपसे पूछा जाए कि इसका आयोजन किसने किया था, तो इसको दो संस्थाओं ने मिलकर के आयोजित किया था। एक तो इंटरनेशनल यूनियन ऑफ रेलवे और भारत का जो आरपीएफ है, दोनों ने मिलकर के संयुक्त रूप से इसको आयोजित किया था। तो आपको ध्यान रखना है कि अठारहवीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस का आयोजन किया गया है राजस्थान की राजधानी जयपुर में। फरवरी 2023 में बारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो हिंदी भाषा को बढ़ावा देने के लिए विश्व स्तर पर इस बार बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ है फिजी कंट्री के अंदर। तो यहाँ पर हमारा आंसर है ऑप्शन नंबर बी, भारत और फिजी दोनों कंट्रीज की सरकार ने मिलकर के फिजी के अंदर इसका आयोजन किया है। और इसमें शामिल होने के लिए भारत की तरफ से गए थे भारत के विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर। यहाँ पर आप इसकी थीम भी देख सकते हैं। विश्व हिंदी सम्मेलन 2023 की थीम रखी गई थी Hindi traditional knowledge of artificial intelligence. फिर ये क्वेश्चन भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पर आपको बताना है कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने एआई के खतरों पर अपनी पहली औपचारिक चर्चा कौन से शहर में आयोजित की? तो यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि कृत्रिम बुद्धिमत्ता के संभावित खतरों पर चर्चा करने के लिए पहली बार औपचारिक चर्चा आयोजित की है। और ये कहाँ पर हुई? ये अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर के अंदर आयोजित की गई है। तो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 कहाँ पर आयोजित की गई है? तो विश्व सरकार शिखर सम्मेलन यानी कि वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 जो हुआ है ये दुबई के अंदर आयोजित किया गया। यूएई के शहर दुबई में इसका आयोजन हुआ है। और यहाँ पर आप इसकी थीम भी देख सकते हैं, shaping future governments, shaping future governments. तीसवीं राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो बच्चों में विज्ञान को लेकर रुचि बढ़ाने के लिए राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किया जाता है और इस बार इसका तीसवां संस्करण हुआ है अहमदाबाद के अंदर, गुजरात के अहमदाबाद के अंदर इसका आयोजन किया गया है।
हाल ही में पहली बार अखिल भारतीय वाटर विजन एट द रेट दो हज़ार सैंतालीस सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो water vision at the rate दो हज़ार सैंतालीस इस विषय पर हाल ही में पहली बार अखिल भारतीय यानी कि राष्ट्रीय स्तर का एक सम्मेलन हुआ है। तो भारत के जल शक्ति मंत्रालय ने इसका आयोजन किया है, यानी कि भारत में जल संरक्षण के बारे में चर्चा करने के लिए ये सम्मेलन हुआ है। तो कहाँ पर यह हुआ है? मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल के अंदर इसका आयोजन किया गया था। सो यहाँ पर हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ पर किया गया था? 108वीं इंडियन साइंस कांग्रेस की मेजबानी की है नागपुर शहर ने। तो महाराष्ट्र के नागपुर में इसका आयोजन किया गया था और पीएम नरेंद्र मोदी ने इसका उद्घाटन किया था। यहाँ पर आप देख सकते हैं। हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी ने 12 जनवरी को किस स्थान पर 26वें राष्ट्रीय युवा सम्मेलन का उद्घाटन किया? तो 26वां राष्ट्रीय युवा सम्मेलन आयोजित किया गया था कर्नाटक के हुबली शहर के अंदर। सो यहाँ पर हमारा आंसर है ऑप्शन नंबर ए। जैसा कि आप जानते हैं, हर साल 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद जी का जन्मदिन होता है, जिसको भारत में नेशनल यूथ डे के रूप में मनाया जाता है। तो उसी अवसर पर हर साल नेशनल यूथ फेस्टिवल होता है और इस बार इसका 26वां संस्करण जो है वो कर्नाटक के हुबली में आयोजित किया गया था। इसकी थीम रखी गई थी डेवलप्ड यूथ डेवलप्ड इंडिया, यानी कि विकसित युवा विकसित भारत। तो फ्रेंड्स, ये था आज का लास्ट क्वेश्चन। आई होप आपने इस वीडियो को ध्यान से देखा होगा। अब ये जो क्वेश्चन है ये आप सभी के लिए है, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिख करके देना है। आपको बताना है कि जो 12वां विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ है वो कौन से देश के अंदर आयोजित किया गया था। तो इस तरीके से आज की इस वीडियो के अंदर हम लोगों ने 2023 के अंदर जो भी इंपॉर्टेंट shikhar सम्मेलन हुए हैं, जो आने वाले समय में होने वाले हैं, उनके बारे में कवर कर लिया है। यहाँ से हर एक एग्जाम के अंदर क्वेश्चंस आते हैं। तो आई होप आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि Current Affairs के इंपॉर्टेंट वीडियोस आगे भी आपको इसी तरीके से मिलते रहेंगे। ऑलरेडी मैंने कई सारे टॉपिक वाइज वीडियोस बना दी है, तो उनको भी आप डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से देख सकते हैं। तो हम लोग जल्दी किसी अन्य वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।